नमस्कार मैं हो गार की चेटरवर्ती आप देख रहे हैं श्रेश्ट यूपी भीशन गर्मी के बाद आखिरकार अब मौनसून ने दस्तक दे दी है मौनसून कई लोगों का फेवरेट वेदर यानि पसंदिदा मौसम होता है लेकिन कई लोग जादा बारिश होने से और बारिश के बाद की उमस से काफी परेशान हो जाते हैं लेकिन फिर भी इस सुहाने मौसम को इंजॉय करने के लिए आपका बारिश में भी अच्छा दिखना काफी ज़रूरी है इसलिए हम आप के लिए लेकर आए हैं स्पेशल मॉन्सून के फैशन, ट्रिक्स और टिप्स जिनने फॉलो करके आप खूबसूरती से ये बारिश इंजॉय कर सकेंगे माई जून की गर्मी ने लोगों की हालत खराब करती थी लेकिन अब बारिश से लोगों को राहत है करहा के कपड़े पहने आज हम आपकी सारी पाशन रिलेटिव ट्रॉब्लम का सल्यूशन देने वाले हैं बारिश जैसे मौसम में कपड़े बड़े ही सोत समझ कर पहनने चाहिए क्योंकी जोरान राशस होने की समस्या काफी बढ़ जाती है लेकिन इस खूपसूरत मौसम का मज़ा लेने के लिए घूमना भी तो जरूरी है और घूमने के लिए स्टाइलिश दिखना बेहद ही जरूरी इसलिए ऐसे मौसम में कभी भी टाइट कपड़े पहन कर बाहर ना निकले क्योंकी जादा टाइट कपड़े पहनने से आपको खुजली होने लगती है और साथ ही ऐसे कपड़े आपके शरीर पर चिपकने लगते है जिससे आपको स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है सबसे पहले ऐसे मौसम में कपड़े के फैब्रिक का खाद ध्यान रखे इसलिए ऐसे मौसम के लिए बेस्ट आप्शन है शिफॉन का फैब्रिक जो काफी जादा सॉप्ट होता है और वो बॉडी पर चिपकता भी नहीं है वही ऐसे मौसम में आपको जीन्स पहनना भी अवोईट करना चाहिए आपको लोवर या फिर कार्गो पांच सी पहननी चाहिए और अगर फिर भी आपको जीन्स पहनना है तो स्किन फिट जीन्स पहनना बिल्कुल अवोईट करें इसके बदले धीली ढाली जीन्स वेर करें ऐसे मौसम में transparent यानि की पारदर्शी कपड़े पहनना भी बिल्कुल avoid करना चाहिए क्योंकि ऐसे कपड़े भीगने के बाद पारदर्शी हो जाते हैं जो आपको कई बार uncomfortable feel करवा सकते हैं इस मौसम में जूते भी काफी सो समझ के चुनने चाहिए ताकि वो बारश में गीले ना हो जाए ऐसे में आपको rubber या leather यानि की चमड़े के जूते ही लेने चाहिए क्योंकि वो बारश में जादा खराब नहीं होते साथ ही rubber और leather के जूते एक safe option है वही अगर लड़कियों के make-up की बात करे तो ऐसे मौसम में लड़कियों को light make-up प्रेफर करना चाहिए क्योंकि heavy make-up से आपका चेहरा खराब नजर आता है इसलिए foundation के बदले लड़कियों को light concealer का इस्तमाल करना चाहिए और अब आप है एकदम monsoon ready तो ये थी कुछ ज़रूरी tips और tricks जिसको follow करके आप बारिश के लिए एकदम ready हो जाएंगे इतना ही नहीं इन tips से आप बेहदी stylish और glamorous भी लगेंगे तो अगली बार आप बारश में बाहर जाए तो हमारी ये report ज़रूर याद कर ले यूपी की हर ख़बर देखने और उनसे अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल श्रेश्ट यूपी को सब्सक्राइब और लाइक करें साथी बेल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे हमारे हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुँचती रहे